आप देख रहे हैं समाचार एजिंसिय अफ इंडिया में साइन नियूज नमस्कार दोस्तों समाचार एजिंसिय अफ इंडिया की साइन नियूज में लिम्टी की लाल टैन के पॉस्तों बान बेव एपीसोट इस बार पर प्राव करते हैं पर फिर हम दल्सागर तलाब में खड़े हुए हैं दल्सागर तलाब अगर आप देखेंगे तो यहां एक कतिमा लगनी है राजा दरपशाई की कतिमा लगनी है पीछे आपको देख रहा हुगा ऐसा लग रहा है कि एक शेत में हम पड़े हुए हैं दल्सागर तलाब जब से बना है उसके बाद से संभवता है पहली बार ऐसा हुआ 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 कि बर्फात के उपरान भी यह दल्सागर तलाब आज हमारे साथ अधिकफ्ता नवेंदू विश्रा हैं और इनके द्वारा तुस्ट गलाप कि सुध ली गई जल्फागर तलापS लगा होना चाहिए नए होना चाहिए और इसके जवाब नहीं इसकी है बहुत स्वाज़त है लगा तो आपके द्वारा अभी NGT में अभी जहानकारी मिली है कि विकास ने धीरे धीरे हमारे जो प्रकषक सुरोथ हैं चाहे वो जनल हो या भश्य पक्षी हो या हमारे ज़ल्त खेंच करना शुरू कर दिया भीजु को यह माना गया कि हमें अपने जल्स जल्स प्रोतों की रच्छा करने की ज़रूरत है इसके अंतरगत बनाय गया जिसे दुनिया भर में बनाया गया और इंडिया ने उसको as it is adopt किया तो wetland rules कहते हैं कि जहां पर भी पानी का संग्रहन है जो प्रकरतिक संग्रहन होता है इनके संग्रहन के लिए रूल्स बनाया जिनको 2017 में मूर्त रूप दिया जया 2017 में बनाये रूल्स कहते हैं कि किनारों को छोड़कर किसी भी प्रकार का कंस्ट्रुक्शन काम पचास मीटर के डायरे के बाहर किसी भी आदर भूमी पर नहीं कराया जा सकता जब तक कि वो इतना आवश्यक ना हो जो कि बिल्कुल जिसके बगर काम नहीं चल सकता है जिसे आपको किसी लदी को क्रॉस करने के लिए पुल बनाना है लेकिन परियटन के नाम पर आप इस तरीके की एक्टिविटी बिल्कुल नहीं कर सकते तो इस नियम के अंतरगे थी हमने जब हमें दल्सागर का कारे देखा और हम बहुत समय से दूर उन रहे थे कि एंवार्मेंट में कोई रूल मिले कहीं कुछ रूल मिले तो लागपुर के फुटारा तलाप पर एक केस इसी तरीके का आया था कि मैट्रो का एक पिलर लापु तो यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है और उसको विनाने के लिए जनरली आज के समय में जब हम आदूनी समय में हैं तो आपको अज तरीकी के पिलर्स बनाने हैं तो इसके यसाल के लिए आप लेटलेंग को खाली नहीं कर सकते इस तड़ी के साथ ड्राइ नहीं रख सकते क् तेकनलोजी है, आप पिलर्स बना दीजे, तो क्यों पर फूल बना दीजे, तो इस तरीके का पूरे और यह जो दलसागर है, यह सब दलसागर उपर से पानी नहीं है, और हमें देखने में सुकून देता ऐसा नहीं है, यह जो हमारा आसपास का पूरा रीजन है, इसका तो अगर आप इसको सुखा के रखे हैं साल भर तो आप यह सोचिए, जितने बोर्स इस पूरे चेतर में आसपास चल रहे हैं, तो सारे बोर्स के लिए जो पानी का रिचार्ज है, वो खतम हो रहा है, एंगेटे ने क्या इसमें कदम उठाए हैं आपकी याचिका पर, उसने मौध्यप्रदेश के पॉलिशन कंड्रोल बोर्ट को कहा कि आप अपना एक रिप्रेजेंटेटिव और एक कलेक्टर का रिप्रेजेंटेटिव लीजिए और एक कमेटी को गठन कीजिए, वो कमेटी 6 अपका के अंदर हमें स्टेटस रिपोर्ट प्लस अक्शन टिकन रिपोर्ट नहीं आपने इस पर क्या एक्शन लिया वो हमें सम्मिट करें तब कोड अगरें शेमार को यह बीस तारिक को 20 अक्टूबर को यह नौवमबर बीस दिसमबर बीस जनवरे बीस फर्वरे बीस मार्च पीस अपरेल तर शेमार नहीं छे हफते शे हफते मतलब यह जाएं कि 20 अक्टूबर से 30 नौमबर मालियत हैं 20 अक्टूबर से 30 नौमबर तक उन्हें अपनी याचिका देने में और याचिका में मुझे पिटीशनर को उन्होंने गाइड किया था कि आप याचिका उन तक पहुचा है तो मेरे द्वारा तीस तारिक को उनको अपनी या तारिक को अगली हेरिंग कोट ने रखी है तब तक कोट इनकी दी हुई सारी डीटेल्स और मेरे द्वारा लगाई गई रिट उस पर ध्यान देगा अभी क्योंकि ये काम चालू है तो हम ये भी विचार कर रहे हैं क्योंकि ये काम अच्छन टिपन रिपोर्ट होनी थी तो तो हम भापस एक बर जाके इनजुटी में झाके स्टे के लिए अअज़डेन धेरिंग में जाएंग जाएंग अव्जय ये एंजुटी या ठीकि ददेशिव का यहां कोई कर रहा लें के साथ के सीनि में बहुत सारे कर रहा लेंके कर लेलेन आद ही और रियलवे के है अश यह सब नहीं हो पाता जबलपुर से कोई आकर इसे देखे यहां पर यह एक बड़ी बात है आप किसे जवाब देह मानते हैं इस दल्सागर को बारिश के बाद भी खाली रहे हैं इसके लिए तो हमारे सारे जन प्रते निरी यह एकार करा कौन रहा है नगरपाली का काम करा रह हो रहा है और सारे लोग अपनी नंगी आखों से बरबादी देख रहे हैं जिला कंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मौन राजकुमार कुराना इस मामले में कुछ नहीं कि भारती जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष अलोग दुबे पूरितरहम उन न वह भी कुछ नहीं कह रहे कॉंग्रेस के नगर अध्यक्ष इंवरान पटेल इस मामले नगर का मामला है वे भी कुछ नहीं किया रहे है पार्थी जंटा पार्टी के दू मंदल है उत्तर और दक्षिन संजय सोनी अभिशेद दूबे दूबे देभी पूरिकरहम सिवली के विधायक दिनेश राय वेवी संसर डॉक्टर धाल सिंग दे दिन तो ऐसे इस चिती में गल्सागर क्या भगवान के भरोसे है बिल्कुल हमारे साथ एक बहुत बड़ी समस्या यह है कि हमारे जितने भी पार्टी और जितने भी नेताओं के अपने नाम गिनाए हैं मेरी समझ में अभी तक ना तो विधाय ना तो नगरपाली का और ना ही यह पार्टी गर्ट लोग उस बात को समझ पाएं कि सीवनी की मूल भूद दरूरत है क्या है सीवनी का फ्यूचर विजन क्या होना चाहिए दल्सागर जैसी बॉडी पर इस तरीके का निर्माण कारे सोचना भी अपने आप में उनका विजन दरूरत है कि नाम से प्रभाकर मुकंद धबली अंग्रेजीन के व्याक्षा थे थे हमें उन्हें पढ़ाया है तो वे लिखा करते थे और उन्होंने यह बात लिखी थी कि दल्सागर में तब 1984 में एक ब्रिज बनाने की बात आई जब ब्रिज बनाने की बात 84 है उसके पहल अगरफ की नगरपाली का कर रहे है भारती जंता पार्टी के पारशब मौन है तो इस मामले में विदायर जी की विदायक नेदी से यह बद रहे है विदायक नेदी तो निश्यत तो आर को एक सवा करोड़ दो करोड़ के लिए नहीं दे पाएंगे क्योंकि उनके पास जो नहीं है विदायक नेदी किसी एक काम के लिए नहीं है तो बहुत प्रसा दिया होगा बाकी सरकार में अशिकति होगा नगरपाली का दे रहे है अब सवाल भही उता है कि इतनी बड़ी प्रतीमा अगर यहां इस्ट्रक्चर यहां खड़ा कर रहे हैं तो वहां से पचास बहुते भी हैं जो खंबे पुल के लिए तो यह भी स्थाई निर्मान की प्रकृती में आते हैं और NGT के रूल फोर सब्रूल तू के उन्होंने दिया है कि किसी भी प्रकार का स्थाई निर्मान नाव घाटों को छोड़ कर कोई नहीं कराया चासकता और यहां हो रहा है ज कि काम होता है तो सब के अपने अपने हितों किसी का राजनीतिक हित होता है किसी का आर्तिक हित होता है और इन सब हितों को देखते हुए सिल्मी का हित मारा जाता है और जो इस दलसागर में हो रहा है इसमें सब मिले हुए जब चाय भाजपा हो कॉंग्रेस हो सब को पता है क तो पर शारे लोग मिले हुए हैं आपको एक कहना बिलकुल स्वास्ट साफ गोई के साथ आपको कहना है एक बात और कि सिन्न पर णीपें रज़ कि यहां अ हैं और यहां यहां प्रेंल लगे करें ते तका सुना हुँ such a उनक बैठ यहां इस टालाब में बैठा श्राप एरा Cambair दिनेश राय हो या कॉंग्रेस के नगरपाली कद्यक शफिक, उन्होंने साइबेरियन पक्षियों का ठिकाना छीन लिया और आने वाले फ्यूचर का ठिकाना भी गायब कर दिया, यह जो पेड़ लगे हुए थे, जिससे यह दल्सागर खुबसूर्ती डिखा करती थी हमें, यह सारे के सारे पेड़ इन्होंने यहां पर कंस्रुक्शन करने के लिए काट दिये, यह छोटा सा मिट्की का तीला है, जो इस पूरे सेंटर पे स्थापित है, अगर पेड़ इसकी जड़ों पेड़ की जड़ें अगर इसको बाने नहीं रखेंगी तो यह दीरे धीरे खत अगरे लगबग जैसा की बताया जाता, 400 सालों से दलसागर यहां स्थापिता चार सो ज़ादा सालों से बिल्कुल तो यह दलकाशा के साम पर यह बना गया है, तो अब तब से जो था, अब यह जो पेड़ है, इनकी जड़े कितनी गहरी ज़ही होंगे, इन्होंने कितना ब इन दस पेड़ों के क्या आप इस दिशा में भी एंगेटी से के संग्यान में यह बात लाएंगे जो अपनी पिटीशन तयार किये उसमें इसको सुखानी की बात रखी है कि यह एक नैसरगी इस्थान है जहां पर आप रवासी पक्षी आकर रहा करते थे और इस तरीके की जो construction activities है और जिस तरीके से पेड़ों को काटा गया है तो यह अपने आप में उनका जो पर्मनेंट इस्थान है क्योंकि प्रवासी पक्षी आये हैं इस बार अगर उन्होंने अपना रहने का थिकाना बदला तो वो अगले बार बापस यहां नहीं आएंगे क तो वो बैठिंग उसके ऊपर बोल्गा नहीं गाया हो गया है सारे पेर काटे और वो इन कॉंग्रीट के स्ट्रक्चर में से इसके पेर काटे गए हैं वन विभाग भी इसके लिए कहीं जवाब देया होगा तो पूरा पूरा वन विभाग अब मुझे नहीं पता कि क्योंक अगर यहाद पढ़ रहा है कि जिस नियम के तहत अगर एक प्रजाती के काटिंग उसी प्रजाती के लगाना है ताकि और उसी चेतर को फायदा पहुचाने के लिए अगर आपने इतने पेर यहाँ काटें तो आभ यहां कहां लगाईंगा अभी तो जगे नहीं पच्छी य जिसनलगर यहाँ पे यहां पे अगले बार पाई जैसे कुछ पक्ची उत थे भी दख रहें इंदेख रहेंं कुछ बगले दिखा यडे रहे हैं उपर एकका दुक्षाव देख पत्राय एक कउ पंपली प्र को ऑद मैलके सबस्शे में सब से बड़े इल होंगा है यहाँ ह किसी भी दल के प्रत्याशी ने अभीकट इस दल्शागर के सुखाने पेड काटने को मुद्धा नहीं इस विकास की जो सोच है वह बड़ी अजीब है कि जहां तहां कॉंक्रीट बना दो तो विकास हो जाता है लेकिन इस मामले में प्रत्याशी की बात तो मैंने आपको बता दिया और पार्टियों का विजन बता दिया उनके लिए पर्यावरण नाम की कोई चीज नहीं है और उसका सस्टेनिबिलिटी समय निता पैसे के आगे नीचे ही होती है लेकिन इस पर एक अच्छी बात यह रही है कि जब से मैंने यह पेडिशन बनाई है इसके पहले मैंने वीडियो भी बनाया था शहर के अलग गलग लोकों का शहर बहुत कंसरने इस बारे में कि हमारी एक अबूत पूर्व पर्यावरणी जो हमारी विरासत है उसको खतम कर कर दिया गया है को इसलिए नहीं बोल पारा था कि पता नहीं था कि बोले कैसे क्या बोले कहां जाके रूक लगाएं कैसे लगाएं मुझे भी बहुत स्टडी करनी पड़ी पता गरना पड़ा तब जाके मैं यह कर आया हूं लेकिन लोगों का भरपूर सहीयोग मिल रहा है फोन गर के बोलते कि भई यहां तलसागरा हैं हमने आपका वीडियो देखा और यह सच में बहुत खराब काम हो रहा है यहां एक शराब की दुकान हुआ करते थी फूरा कच्रा खराब का बोचल डिस्पोजेबल और सारी चीजें तलसागर में प्रवावाइत होतीं पर किन जाए शाम अरए थोड़ा था अन्देरा होता है और खुला हाथा नुदा था फार्वाइत व अग्जाता है तो यहां क्या गारणटी है कि यहां पर वह सब नहीं होगा जारा कि यहां एक हुपल भी खोड़ी है तो ऐसे स्टी में गंदगी कहा जाए है इक तो रेस्टॉर तो यह माल गया जाय कि अभी तक आजान सेंतर लगने के पहले तक अजिए विपक्ष चेह जो रहा कि सपताधारी बल्ड के और विपक्ष की सहमत दोनों की सहमत दिको और दूसर दूसर नूसेंस के जो बात के हैं अगर इसके आसपास जो गार्डन बनाया गया दल्सागर के पर जो पुराना अभी नाय जादन है तो वहां पर लाइट्स नहीं है अब शाम को आके लेकिए यह जो पैदल पार्क है एक करोड नौ लाख रुपे से उसे बनाया गया था पर इंटिंग अलायच अलेक्टर हुआ करते थे यहां से लेकर वहां सक एक करोड नौ लाख अब इतनी सेक्योंटे कर नहीं सकते हैं जुसेंस दगा दिन सेक्योंटी का मामला है कि जो लोग Hier आएएंगे उनके साथ कोई पर शुपलो कन्सरस कर ने काम हैं यह एऑ आं धीच बीज़ु वन्ने का काम है यह एंविटी रोक सकता हैं और जुदर्स का पारी कर सकता है दं मतलब नगरपाली का कटगरे में खड़ी हो जाएगा, कॉंग्रिस शाषित नगरपाली का कटगरे में खड़ी हो जाएगा, कॉंग्रिस शाषित नगरपाली का कटगरे में खड़ी हो जाएगा, कॉंग्रिस शाषित नगरपाली का कटगरे में खड़ी हो जाएगा, इस दल् सागर को कभी खाली नहीं देता खाली देखा है तो सिर्फ फरवरी मार्च अप्रेल और मई के महने इसकी गाद निकाली जाती थी इस बार इसकी गाद भी नहीं लिका देती तो यह पूरा एक साल तक इसे खाली दखा गया है बहुत ज्यादा नीचे चला जाएगा वैसे भी पानी बहुत पानी का संकट है और चौथा विच्छ युद्दु कहा जाता है कि पानी को लेकर ही होगा जिला मुख्यालय का यह आलम है वह तो एक संयोग कहा जाए जागरुक हैं अधिवक्ता नविंदु मिश्णा जिनके द्वारा इस पूरे मामले में एन्जिटी के पा पास जाकर अपनी बात रही गई आश्यर इस पास पर है कि विधायक रहते हुए दिनेश राय विधायक के लावा सांसद रहते हुए डॉक्टर डाल सिंग मुषीन नगरपाइल का अध्यक्ष शफीक पार इस सब के अलावा जना कॉंग्रिस कमेटी के अध्यक्ष अगे क्या इस पर कारवाही करती है प्रदूशन कंट्रोल बोर्ड प्रदूशन नेंद्रन बंडल यहां पर आकर जबलपुर्सिसित दिरस अक्लिमीटर उने आना है और आकर में देख सकते हैं उनके अधिकारी वे कब आते हैं कब जरते हैं किसी को नहीं पता शनिवार के दिनाते हैं और यहां पर पॉलिठिन जब बजार बंद होते हैं तो वस बंद बजार में तो पॉलिठिन जब्सी की कारवाही की जाती है यह कहा जाए कि बना दिया गया है तो बहुत शुक्रिया आपका नवेंदु विश्राजी आप बहुत युवा और जागुरूक हैं इस बास से इंकार नहीं किया हैं समाचारे जिंटिया के साहिने उस्पलिटिकी लाड टायम के 592 अगर आपको इन समाचारे जिंटिया के साहिने तो आप समाचारे जिन आनने धनने गुचकाइब झाएबगारे अज़ेग एकाइब झाल झाल झाल